Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम लोग सपूत नाटक पढ़ेंगे जिसके लेखक हैं डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी। तो पहला प्रश्न तो यही पूछेगा कि सपूत नाटक का लेखक कौन है क्या, तो क्या हो जाएगा? डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी या बीपी केसरी हुआ, बीपी केसरी लिखा हुआ आपको वहां पर मिलेगा। तो चलिए नाटक को देखते हैं। भरत सिंह कर बैठका है, बेरा डूबत है। भरत सिंह का बैठका है, बैठकी है और सूरज डूब रहा है। भरत सिंह बोलते हैं महादेव, पूछते हैं महादेव, तो महादेव जवाब देते हैं का गोमके, क्या मालिक, गोमके यानी कि मालिक। फिर भरत सिंह कहते हैं कि बेरा डूबत है नहीं, सूरज डूब रहा है नहीं। तो फिर महादेव का जवाब आता है कि हाँ सरकार। फिर भरत सिंह कहते हैं गाय गरु सब आला है। तो महादेव यानी कि गाय गरु जानवर सब जो है, गाय बैल सब आया। तो महादेव कहते हैं कि हाँ हुजूर, हाँ हुजूर। फिर भरत सिंह कहते हैं कि डहरू आलक, डहरू आया। फिर महादेव कहते हैं कि आलक गरीब परिवार, आया गरीब परिवार। फिर भरत सिंह कहते हैं मुदा मोहन नहीं आलक नहीं, मुदा कहते हैं लेकिन को। तो फिर भरत सिंह कहते हैं कि लेकिन मोहन नहीं आया ना। फिर महादेव जो है उदास स्वर में सरकार कह के चुप हो जाते हैं। भरत सिंह, हम जानी ल महादेव अब मोहन नहीं आवी। तो भरत सिंह फिर कहते हैं कि हम जानते हैं महादेव अब मोहन नहीं आएगा। का ले आवी, का बाइच है, का खातिर आवी, क्यों आएगा, का ले आवी, क्यों आएगा, का बाइच है, क्या बचा है, का खातिर आवी यानी कि किस लिए आएगा। फिर महादेव आवे सरकार जरूर आवे। महादेव कहते हैं कि आवे सरकार जरूर आवे, वो बेलवा गाढ़ा कर दखल घुराइए के रहबे, इके पक्का जानू। फिर महादेव कहता है कि आवे सरकार मोहन जरूर आवे, वो बेलवा गाढ़ा कर दखल घुराइए के रहबे, इके पक्का जानू। यहाँ पर समझ लीजिएगा थोड़ा सा नाटक के बारे में, नहीं तो उलझते रह जाइएगा। ये भरत सिंह है, उन्हीं का बेटा है मोहन, उसी के बारे में भरत सिंह पूछ रहे हैं कि महादेव से पूछ रहे हैं कि मोहन आया कि नहीं। तो हुआ क्या था कि मोहन बेलवा गाढ़ा ये एक जगह है, खेत है या जगह है कह सकते हैं, उसको जो है यहाँ का जो मुखिया था गांव का, वह मुखिया जो है उसको किसी तरह से हड़प लिया है, समझे। तो उसी को जब तक छुड़ाने के लिए, उसी को छुड़ाने के लिए जो है मोहन आएगा। तो वही जमीन के सिलसिले में वह भागा हुआ है, क्योंकि मुखिया जो है आदमी लगा दिया है मोहन को मारने के लिए भी। तो इसलिए जो है मोहन जो है घर से भागा हुआ है। और ये भरत सिंह उनके दादा हैं जो कि महादेव से पूछ रहे हैं कि मोहन नहीं आया है, क्या करने आएगा। तो फिर उसी का महादेव जवाब देते हैं कि आबे सरकार जरूर आबे, वो बेलवा गाढ़ा कर दखल घुराइए दबे। कहने का अर्थ है कि जो छीना गया है जमीन उसको वह लेकर लेके ही रहेंगे, इके पक्का जानो, इस बात को पक्का जानिए। भरत सिंह घर छोड़ले का बेलवा गड़ा घूरी। फिर भरत सिंह कहते हैं कि घर छोड़ने से क्या बेलवा गढ़ा जो जमीन है वह घूरी यानी कि लौटेगा? अब कोना कोनो नहीं घूरी महादेव। फिर भरत सिंह कहते हैं कि अब कुछ नहीं लौटेगा महादेव, भगवान कर ऐसने न्याय है तो का करल जाए। महादेव भरत सिंह कहते हैं महादेव से कि भगवान का ऐसा ही न्याय है तो क्या किया जा सकता है। भीतरे से केकरो आवे साड़ा, फिर अंदर से किसी का आने का साड़ा कहते हैं आहट को, किसी का आने का आहट सुनाई देता है। फिर भरत सिंह के है के महादेव, मोहन बहू है कह का। फिर भरत सिंह कहते हैं कि के है कह महादेव, महादेव कौन आया है? तो मोहन बहू है कह का, मोहन बहू यानी कि मोहन की पत्नी। तो मोहन जो था भरत सिंह का बेटा था, तो मोहन बहू है कह का यानी कि मोहन की बीवी है का, यानी कि ये मोहन भरत सिंह की बहू हुई, उसी के बारे में कह रहे हैं कि मोहन बहू है कह का यानी कि मोहन की बीवी है क्या, पत्नी है क्या। महादेव कहते हैं कि ओहे बुझाला, वही लगता है। फिर भरत सिंह कहते हैं उनके देख ले तो हमार गत्तर का लहुए सूख जाएला। फिर भरत सिंह कहते हैं उनको देखने से तो मेरा शरीर का खून ही सूख जाता है। मोहन बहू सामने आवेला पास आए के। फिर मोहन की जो पत्नी थी वह सामने आती है और पास आती है। फिर मोहन बहू कहती है यानी कि मोहन की पत्नी कहती है, बाबा राउरे बैठले ही एखन ले, संध्या पूजा नहीं होई का? कहती है कि बाबा आप जो है अभी तक बैठे ही हुए हैं, संध्या पूजा शाम का पूजा नहीं होगा क्या? भरत सिंह कहते हैं आवत ही बेटी, यह तनी महादेव के बतियाए लागली, पूर्णा संगी है के। फिर भरत सिंह कहते हैं कि आ रहा हूँ बेटी, यह तनी तनी यानी कि थोड़ा, यही थोड़ा सा महादेव से बतियाने लगी, पुराना संगी है के, यानी कि महादेव जो है पुराना साथी है। दमयंती दौड़ले आवेला। फिर दमयंती आती है, तो दमयंती कौन है यहाँ पर समझ लीजिएगा, तो ये मोहन की बेटी है, यानी कि मोहन बहू जो लिख रहा है उसी की बेटी है। तो दमयंती दौड़ले आवेला। दमयंती बाबा बाबा मुखिया काका बहुत मिठाई और लुगा आइन है अपन घरे, एक ठो बक्सो आइन है से आदमी लखे बोलेला। तो दमयंती जो है दौड़ते हुए आती है और कहती है कि बाबा बाबा मुखिया काका बहुत मिठाई, बाबा यानी कि दादा कह रहे हैं कि बाबा बाबा मुखिया काका बहुत मिठाई और लुगा लाइन है। मुखिया चाचा जो है बहुत सारा मिठाई और कपड़ा लाए हैं, लुगा यानी कि कपड़ा अपना घर में। एक ठो बक्सो आइन है से आदमी लखे बोलेला, एक ठो बक्सो, एक बक्सा भी लाए हैं जो आदमी के जैसा बोलता है। तो मुखिया जो है कहीं से रेडियो लेके आया था, उसी को वह बच्ची जो है दमयंती बोल रही है कि एक ठो बक्सा आइन है, एक बक्सा लाए हैं जो आदमी के जैसा बोलता है। मोहन बहू तो काले जाए रहीस हुआ बोल। दमयंती कांते कांते रोज मारते रहे हमके। तो मोहन की जो पत्नी थी वह कहती है कि तुम वहाँ क्यों गई थी? तो ये जो मुखिया है ना वही जो है उसका जमीन को हड़प लिया है लोग का, मोहन का, भरत सिंह का कह सकते हैं।
क्योंकि भरत सिंह जो है मोहन का पिताजी है, तो ये लोग का जमीन जो है मुखिया ही हड़प लिया है, लेकिन वो तो बच्ची है दमयंती, नहीं जानती है, इसलिए वह मुखिया के घर चली गई थी। तो इसीलिए उसकी माँ जो है उसको डांट रही थी कि तुम तो काले जा रही हुआ बोल कह के बोल रही है। तो दमयंती जवाब दे कांते कांते यानी कि रोते रोते कहती है कि रोज मारते रहेला हमके, कहती है कि रोज हमको जो है ये मारते रहती है अपने माँ के बारे में। भरत सिंह कहते हैं कि ना मारल करूँ बेटी, छोट छुआ है वो का जानत है। कहते हैं कि मत मारा करो बेटी, छोटा बच्चा है, वह क्या जानेगा, क्या जानेगी, इसलिए वह चली गई। कहने का अर्थ यही है, तेज घटल से इसने होएला, यानी कि बुद्धि घटने से यही होता है। धन जाए तो धर्मक नाश, धन जाए तो धर्म का नाश। हमरे कर का रही का होली, हम लोग क्या थे और क्या हो गए। दमयंती आओ बेटी हमर ठीक, उदास होके। फिर जो है भरत सिंह उदास होके कहते हैं कि आओ बेटी हमारे पास, दमयंती को बुलाते हैं कि आओ बेटी मेरे पास आ जाओ। फिर जो है मोहन बहू कहती है जीव पनियाय देवेला ई छुआ, पनियाय देवेला पानी पानी कर देता है कहते हैं, यानी कि बहुत ज्यादा परेशान कर देती है यह बच्चा। मुदा रावरे ना सोगाऊ बाबा, सब दिन एके लखे नहीं रहे, लेकिन जो है आप इसको मत चढ़ाइए, सोगाऊ यानी कि चढ़ाना बढ़ाना, आप इसको मत सह देना भी कह सकते हैं कि आप इसको जो है मत चढ़ाइए बढ़ाइए, सब दिन जो है एक ही जैसा नहीं रहता है। भरत सिंह फिर कहते हैं कि भरत सिंह कहियो नहीं सुगार है, मुदा जीवे तो है के, ले, मुदा यानी कि लेकिन जान ही तो है, डूबे घड़ी सूरज के अंधार ढाबे करेला, डूबे घड़ी यानी घड़ी यानी कि समय, डूबने के समय जो है सूरज को जो है अंधेरा ढापता ही है, यानी कि ढक ही लेता है, ढापबे करेला यानी कि ढक ही लेता है। अच्छा महादेव भाई तब जा, तब तो बियारी के नीमरिए आओ। फिर भरत सिंह कहते हैं कि अच्छा महादेव भाई जाओ तब तुम तो हो यानी कि तुम भी बियारी से निमरिया आओ, बियारी यानी कि रात का खाना से निमरिया आओ यानी कि निपट ही लो, यानी कि रात का खाना खा ही लो। महादेव अच्छा लाए तब जोहार, तब महादेव जो है अच्छा ठीक है जोहार कह के महादेव वहां से निकल जाता है। भरत सिंह जोहार संग ना छोड़बे संगी उमन कर कोनो भरोसा न खे। भरत सिंह कहते हैं महादेव से कि संग ना छोड़बे संगी, मेरा साथ मत छोड़ना दोस्त, संगी यानी कि साथी, उमन कर कोनो भरोसा भरोसा न खे यानी कि उन लोगों का कोई भरोसा नहीं, यानी कि मुखिया लोग के बारे में कह रहा है। फिर महादेव कहता है नहीं भला कहूँ तो हम संग छोड़ब कभी नहीं, हम तुरते आवत ही। महादेव कहता है नहीं भला कहूँ तो, भला बोलिए तो हम आपका साथ छोड़ देंगे, कभी नहीं, हम तुरते आवत ही, हम तुरंत आ रहे हैं। भरत सिंह कर घर ढुके खड़ाम बाजेला, भरत सिंह का घर घुसने का जो है आवाज आता है चप्पल का।
फिर दृश्य दो, दृश्य भी गिनते जाइएगा, हालांकि क्वेश्चन में सारा करा दिए हैं। मुखिया का ढेवड़ी रेडियो बाजत है, तो मुखिया का आंगन में जो है रेडियो बज रहा है। बहुत आदमी कर औघा सुनाते, बहुत लोग आदमी का वहाँ जो है आवाज़ सुनाई दे रहा है। राम लखन सिंह बड़ा नगद गावेला ई तो भाई, रूपन के मात देलक, वाह। राम लखन सिंह कहता है वहीं बस मुखिया का घर का जो आंगन है, दलान है, वहाँ रेडियो बज रहा है, वहाँ बस राम लखन सिंह कहता है कि बड़ा नगद गावेला ई तो भाई, बहुत नगद यानी कि बहुत अच्छा, नगद बेस कह सक, बेस भी कहते हैं नागपुरी में, नगद कहे बेस कहे, यानी कि बहुत ही अच्छा गाता है ये भाई, रेडियो के बारे में कहा जा रहा है। रूपन के मात देलक, वाह, रूपन को मात दे दिया। तो रूपन कोई गाने वाली है, उसके बारे में कह रहा है कि रूपन को यह मात दे दिया, कौन? रेडियो। वाह क्या बज, बज रहा है। रूपन कतनो होले ई बेजी, बेजीवे है मालिक, रूपन कर हाड़ चाम और जियत कंठ के ई का मुकाबला करी। तो रूपन वहीं पास था, वह क्या वह कहती है कि कतनो होले ई बेजीवे है मालिक, बेजीवे यानी कि बिना जान का है मालिक, कुछ भी हो मालिक लेकिन यह बिना जान का है। रूपन के हाड़ चाम और जियंत कंठ के ई का मुकाबला करी। रूपन कहता कहती है अपने बारे में कि रूपन का हाड़ है, हड्डी है और चमड़ा और जियत यानी कि जिया हुआ कंठ है, गला है, उसका ये क्या मुकाबला कर पाएगा रेडियो। कहूँ नहीं हम चल जात ही बखेरिए सुना हो जाए। फिर रूपन जो है थोड़ा नाराज होके कहती है कि कहिए ना हम चल जाते हैं तो पूरा आपका बखेरी जो है सुनसान हो जाएगा। फिर राम लखन सिंह कहते हैं कि हाय बाबा ई का अर्थ लगा थी राउरे रूपन, राउर बिना भला लय तो लाए तो और हम तो एक ठो दृष्टांत कर बात बोल ली। तो राम लखन सिंह जो है रूपन का बात सुन के कहते हैं कि हाय बाबा हाय, ये क्या अर्थ लगा रहे हैं आप, राउरे यानी कि आप रूपन, ये आप क्या अर्थ लगा रहे हैं, आपके बिना भला लाए तो, आपके बिना भला बताइए तो, अरे हम तो एक ठो दृष्टांत कर बात बोल ली, यानी कि अरे हम तो एक मिसाल का बात बोले। रूपन हाँ हाँ राम लखन बाबू हम का कोनो बुझी ला। फिर रूपन जो है कहती है कि हाँ हाँ लखन, राम लखन बाबू हम का कुछ समझते हैं। फिर मुखिया का आने का होता है। राम लखन सिंह ओ देख मुखिया साहब आवत है, सब चुपे रहा नहीं तो वो खिसावे। राम लखन सिंह फिर कहते हैं वो देखो मुखिया साहब आ रहे हैं, सब कोई चुप रहो नहीं तो वो खिसावा यानी कि वह गुस्साएंगे, खिसावा यानी कि गुस्सा करेंगे। मुखिया का के जे ढापले हा बापे दादा नहीं देखल तरी ओते चला, कल पुर्जा का चीज तनियो बिगड़ जाएला फरके से सुना नहीं। मुखिया आता है और धमकाता है कि का के जे ढापले है यानी क्या चीज को ढापे हुआ है, बापे दादा नहीं देखल तरी, बाप दादा जैसे कभी देखा ही नहीं है। ओते चला यानी कि उधर चलो, दूर चलो, कल पुर्जा कर चीज कल पुर्जा का चीज है, तनियों में बिगड़ जाएला। रेडियो के बारे में कह रहा है कि क्या है उसको ढापे हुआ है, जैसे कि बाप दादा देखा ही नहीं है कभी। उधर चलो सब कोई, और कल पुर्जा का चीज है, सामान का चीज है, और ये जो है थोड़ा में ही बिगड़ जाता है, बिगड़ जाएगा थोड़ा सा में ये बिगड़ जाएगा। फरके ले सुना नहीं, फरके यानी कि दूर से ही सुनो ना, ऐसा मुखिया कहता है सबको। राम लखन सिंह, अरे हम तो तखने से कहा थी मुखिया आवे तो खिसावे। राम लखन सिंह भी करता है अरे हम तो तभी से, तखने से यानी कि तभी से कह रहे हैं कि मुखिया जी आएंगे तो वह खिसावा यानी कि वह गुस्सा करेंगे। तनी ससैर पसैर के बैठा यानी कि थोड़ा आयल फैल से बैठो, दूर दूर बैठो। मुदा कोई तो सुनत है राम लखन सिंह कर बात, कहते लेकिन कौन तो सुन रहा है राम लखन सिंह का बात, कोई नहीं सुन रहा है। फिर गंझू, कतई में कीन ही मुखिया साहब, दो तीन कोरी तो लागिए जाए हुई इकर में हमार अंदाज से। फिर गंझू कहता है कितना में खरीदे हैं मुखिया साहब, दो तीन कोरी तो लग ही गया होगा इसमें। दो तीन कोरी, एक कोरी बीस को कहते हैं, यानी कि चालीस साठ रुपया तो लग ही गया होगा इसमें हमारे अंदाज से। तो मुखिया कहते हैं बिलायती रेडियो है के गंझू काका, बिलायती यानी कि विदेशी रेडियो है गंझू काका, हिया कहाँ मिली, यहाँ कहाँ मिलेगा, ये तो हमार संगी लाइन है अपन खातिर कलकत्ता से। ये तो हमारे संगी यानी कि साथी लाए हैं अपने लिए, कहाँ से, कलकत्ता से। हम जिद कर ले ही उनकर घरवैया बड़ा अनसाला है। हम जिद करके ले ही, कह रहे कि मेरा साथी लाए थे, हम तो बहुत जीत करके इसको लिए हैं। उनकर घरवैया यानी कि उनकी पत्नी जो है बड़ा अनसाला है, यानी कि थोड़ा सा वो हिचका, हिचकिचा रही थी, नहीं देना चाह रही थी उसकी पत्नी, लेकिन हम जिद करके ले लिए। लेकिन हम कह देली हम मानब नहीं, लेकिन हम कह दिए कि हम नहीं मानेंगे, हम रेडियो को ले ही लेंगे, बदले में रावरे जे ले ली। तो मुखिया कह रहा है कि हम उनको बोल दिए कि रेडियो तो हम ले ही लेंगे, बदला में आप जो है मेरा से जो कुछ भी है वो ले लीजिए। वो चरखा ओसैर और दो मन नान चाउर पसंद कर लें। तो वह जो है एक वो चरखा मांगे और ओसैर और दो मन पतला चावल जो है पसंद किए उसके बदले में, बस हम ले आन ली और हम उसका ये चीज़ दे दिए उनको और हम जो है रेडियो को ले आए। तब तो गोटे पंद्रह कोरी लाई गलक बुझल से। तो गंझू अंदाजा लगाता है, कहता है तब तो पूरा पूरी पंद्रह कोरी जो है आपको इसमें खर्चा लग गया, यानी कि तीन सौ रुपया लगभग। मुखिया हाँ तब लागबे जुन करलक, मुदा बुझब कि एक हर कोड़े देले ई चीज मिले वाला नखे, कड़ो देले। यहाँ पर समझिएगा, मुखिया कहता है हाँ तब लागबे जुन करलक, हाँ तब लगा ही ना, मुदा बुझब कि एक हर कोड़, कोड़ो कड़ो देले ई चीज मिले वाला नखे। एक हर कड़ा यानी कि एक जोड़ा कड़ा जो होता है जानवर, उसको कह रहा है कि अगर एक जोड़ा जो है काड़ा जो है, होता क्या है कि गांव में बहुत कीमती चीज माना जाता है, एक जोड़ा जो है बैल रहता है या काड़ा रहता है, भैंसा रहता है हल जोतने के लिए, तो बोल रहा है कि बहुत कीमती चीज है ये है, इसके बदले में अगर एक जोड़ा काड़ा भी दे दिया जाए तब भी ये चीज मिलने वाला नहीं है। रूपन कहता है तेव हमार मन से बगरे दाम लागलक इतनों में। तो रूपन फिर कहता है कि तेव मेरे हिसाब से तो बहुत ज्यादा बगरे यानी कि ज्यादा दाम लगा इतना में। मुखिया और बैठल ठाव बेलवा गाढ़ा धखल होलक से आप झखत रहो भरत सिंह और उनकर बेटा मोहन सिंह। फिर मुखिया जो है वही बात, वही खेत का बात निकालता है। मैंने अभी आपको बतलाया था कि मोहन सिंह और उसके पिता भरत सिंह का जो खेत था बेलवा गाढ़ा, उसको जो है छीन लेता है मुखिया। तो उसी को कह रहा है और बैठल ठाव बेलवा गाढ़ा धखल होलक से, यानी कि दखल ले लिए हैं हम, अब झखत रहो यानी कि अब चिंता करते रहो भरत सिंह और उनकर बेटा मोहन सिंह। मुखिया घर बैठले कल घुराई और उमन कर छाती जराई। मुखिया जो है घर बैठले अपना जो है कल घुराएगा और उन लोग का जो है छाती जलेगा। एखन कहाँ देखे उमन हमार पेंच के, वो लोग अभी कहाँ देखा है हमारा पेंच को, मेरा दांव पेंच को वो लोग कहाँ देखा है। फिर कहता है गंझू, ए भाई बड़ कर बड़े बात, लेकिन जियत माछी लीले तनी नहीं बेस लागे। गंझू यहाँ पर टोकता है और कहता है ए भाई बड़ा का बड़ा ही बात है, लेकिन जियत माछी यानी कि जिंदा मक्खी को जो है लीलेक यानी कि निगलना थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, जिंदा मक्खी को निगलना अच्छा नहीं लगता है। फिर राम लखन सिंह कहता है का बोली ले गंझू, के माछी लीलत है, मुखिया की भरत सिंह, बड़ा न्याय बोले आ ही रौरे। तो राम लखन सिंह वहाँ गंजू से थोड़ा गुस्सा आ जाता है कि का बोलते हैं गंझू जी, कौन माछी लीलत है, कौन जो है मक्खी निगल रहा है, मुखिया की भरत सिंह, यानी कि हम निगल रहे हैं कि भरत सिंह निगल रहा है। बड़ा न्याय बोले आ ही रहा, बहुत न्याय का बात आप बोलने आए हैं, ऐसा कह के कहता है राम लखन सिंह गंझू से। रूपन काहे नहीं बोलबे गंझू, अरे जने देखी दाइल बरी तने गंझू लुच परी। तो रूपन वहां पर, रूपन ये पात्र जो है स्त्री है कि पुरुष, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है। तो रूपन यहाँ पर कहती है कि काहे नहीं बोलबे गंझू, क्यों नहीं बोलेंगे गंझू जी, अरे जने देखी दाल बड़ी, जिधर देखेंगे दाल और बड़ी, तने गंझू लूच परी, यानी कि उधर ही गंझू जो है झुक जाएंगे। गंझू नए रूपन बहिन, अच्छा स्त्री ही है, यहाँ पर देखिएगा रूपन जो है स्त्री ही है। तो यहाँ पर नए रूपन बहिन उसन बात नखे, उसन हले तो हम राउर तरी। यहाँ पर गंझू जो है फिर से जवाब देता है कि नहीं रूपन बहन ऐसा कोई बात नहीं, अगर हम ऐसा करते तो हम भी जो है आप राउर तरी, यानी कि हम भी आपके जैसा कह के चुप हो जाता है। कहने का अर्थ है कि अगर हम वैसा करते, जिधर पैसा देखते उधर हम अगर हो जाते तो हम भी आज आपके तरह पैसा वाला होते।
या मुखिया के करीबी होते, ऐसा कहती गंझू कहता है रूपन सिंह, रूपन से। फिर राम लखन सिंह कहते हैं तनी जबान संभराए के बोलू गंझू, ढेरे बढ़ले जात ही रावरे। फिर जो है राम लखन सिंह फिर से गोंझू में गुस्साता है और कहता है थोड़ा जबान संभाल के बात कीजिए गोंझू जी, ढेरे बढ़ले जात ही रहो, आप बहुत ही ज्यादा बढ़ते जा रहे हैं। मुखिया चुपे रहा, मुखिया फिर जो है चुप कराता है सबको। कहाँ के बीतल बात के निकलाए देला तोहरे, कहाँ का बीता हुआ बात को तुम लोग निकाल देता है। फिर जो है सन्नाटा छा जाता है। हाँ तो लय काम कर बात होना चाहिए, हाँ तो जो है लय और काम का जो है बात होना चाहिए। कल सांझ के प्रमुख साहब आवत है, कल शाम को जो है प्रमुख साहब आ रहे हैं, डिप्टी कमिश्नरों आवे पा रहे हैं, डिप्टी कमिश्नर भी आ सकते हैं। उमन कर आदर सत्कार करे जाब गोठिया लेवा, उन लोग का आदर सत्कार करने जाना है, ये हम लोग जो है बात कर लेना। राम लखन सिंह गोठिया का है, दस का लाठी एक कर बोझ, वो कहता है राम लखन सिंह इसमें बतियाने का क्या है, दस का लाठी एक कर बोझ, एकको रुपया दे ले एखन सौ रुपया हो जाए। कह रहा है पैसा कौड़ी का बात कर रहा है कि अगर एकको रुपया अगर सब देगा तो अभी जो है सौ रुपया हो जाए, दो सौ रुपया हमार बट से, से जोड़ है उमन, और दो सौ रुपया जो है मेरा तरफ से वो लोग जोड़ा है। एखन झन एक झन धीरे से, तब तो भरत सिंह के गांव छोड़ले सुविधान है, चारों पावा डूबिए जाए उनकर। फिर क्या कहता है कि एक आदमी धीरे से कहता है कि तब तो भरत सिंह का गांव छोड़ ले, यानी कि भरत सिंह को अब जो है गांव छोड़ देने से ही सुविधा है, सुविधान है। चारों पांव डूबिए जाए उनकर, चारों पांव जो है उनका डूब जाएगा। ये तो बेस्ट चाइल्ड चलत है मुखिया साहब। एक आदमी कहता है कि भरत सिंह जिनका जनी-, जमीन हड़प ली है मुखिया सिंह, उन्हीं के बारे कहा जा रहा है कि तब तो उनका गांव छोड़ने से ही ठीक है, चारों पांव जो है उनका डूब जाएगा, ये तो अच्छा चाल चल रहे हैं मुखिया साहब, कह के एक आदमी कहता है। फिर सन्नाटा हो जाता है। राम लखन साहब लाए तब कोनो बोलबा की, लाए, लाए का यहाँ अर्थ हो जाएगा कि लाए, लाए बोलते हैं नागपुरी में, लाए यानी कि और, और तब कुछ बोलना है कि चुप रहले कैसे का होवेला, चुप रहने से कैसे क्या होगा। रूपन वैसे बात तो है, रूपन कहती है कि अच्छा ही बात तो है, इकर में केकरो का उजूर हुए, इसमें किसी को क्या दिक्कत होगा। मुदा टटका रुपया होले कोई कहाँ से देवी, एखन राउरी ने काम चलाओ पाछे गंजू जुमाए के देवा। तो रूपन कहती है कि अच्छा बात है, इकर में केकरो किसी को क्या दिक्कत होगा। मुदा यानी कि लेकिन, टटका यानी कि तुरंत, टटका यानी कि तुरंत, तो तुरंत रुपया होले के कहाँ से देवी, तुरंत रुपया जो है कहाँ से कोई देगा। एखन राउरी ने काम चलाओ यानी कि अभी आप ही काम चलाइए, पाछे गंजू जुमाए के दे देवे, पाछ-, पाछे यानी कि बाद में गंजू जो है पैसा सबसे कलेक्ट करके जमा करके आपको जुमाए के यानी कि जमा करके दे देंगे।
गंझू फिर कहते ई जबर भार तो हमके ना देल जाओ, हम ऐसा कहा थी तो हम अपन चंदा दे देब काइल। फिर गंझू कहता है ई जबर यानी कि बहुत बड़ा, इतना बड़ा भार तो हमको ना दिया जाए, ऐसने कहा थी तो हम अपन चंदा दे देब काइल, अगर ऐसा ही कह रहे हैं तो हम अपना चंदा जो है कल दे देंगे। फिर मुखिया कहता है चंदा देले तो नहीं होवी गंझू, बड़ बात तो है झेल के समराए, रुपया कोनो चीज है क्या। फिर मुखिया कहता है कि च-, चंदे देले तो नहीं होगी, चंदा देने से ही सिर्फ नहीं होगा गंझू, बड़ा बात तो है इस झेल को, इस परेशानी को संभालना। रुपया कोनो चीज है क्या, रुपया कोई चीज है, सबसे बड़ा बात तो है इस मुसीबत को, परेशानी को संभालना। सब कोई धीरे से हाँ से कर ले तो हमरे तैयार ही, सब कोई धीरे से कहते हैं कि हाँ उसके लिए तो हम लोग तैयार हैं। फिर मुखिया कहता है अरे तनिक खखैस के बोला भाई, अरे थोड़ा खखैस के यानी कि जोर से बोलो। सब कोई हाँ तो कहा थी जून, फिर थोड़ा जोर आवाज में सब कोई कहते हैं हाँ तो कह रहे हैं तो। राम लखन सिंह तब ठीक है, रुपया काइल आपन कुछ कला करतब, अच्छा रूपनो वही रूपन जो है उसी को कह रहे हैं, रूपन काइल अपन कुछ कला करतब दिखाइए देवे कैसन रही, यानी कि रूपन जो है कल वो लोग आ रहे हैं तो वहां कुछ कला करतब अपना रूपन भी दिखा दे, कैसा रहेगा, ऐसा राम लखन सिंह कहता है। एक जन वैसे रही कि बाबा एकरो में कोनो कहे है। एक आदमी फिर कहता है कि वैसे रही यानी कि अच्छा ही रहेगा बाबा, इसमें कुछ कहने का बात है क्या। रूपन नहीं नहीं एहो रेडियो के बजाय ले अब हमर का काम। फिर रूपन जो है वहां पर फिर पुराना बात का गुस्सा को निकालते और कहते कि नहीं नहीं आप लोग यही रेडियो को बजा लीजिएगा, अब हमारा का काम है। राम लखन सिंह रावरे तो तनिके में खिसाया जाइले रूपन, इसा नाक खिसाओ। फिर राम लखन सिंह कहते हैं आप तो थोड़ा सा ही में तनिक में यानी कि थोड़ा सा ही में ही गुस्सा जाते हैं रूपन, ऐसा मत गुस्साइए। सब कोई हंस के और जायक साड़ा, सब कोई हंसते और सबका जाने का आहट होता है। गंझू कर घर चारों बट अंधार, गंझू का घर है और चारों तरफ जो है अंधेरा है। कुकुर भूकत है, कुत्ता जो है भौंक रहा है। गंझू के मन बाबू एते रात के कहाँ रहिला और आज काल ऐसने घर छोड़े खोएला। तो गंझू का घर जो है और चारों तरफ जो है अंधेरा है, कुत्ता भौंक रहा है। गंझू के मोहन बाबू, कौन मोहन बाबू इतने रात के इतना रात को कहाँ रहिला और आज काल ऐसनो घर छोड़े खोएला। गंझू कहता है कि कहाँ रहते हो आजकल और ऐसा भी घर छोड़ा जाता है। मोहन मुकदमा हारल दिन से हम बड़ा अफसोस में डूबल ही काका। मोहन कहता है कि मुकदमा हारने के दिन से हम बहुत ही अफसोस में डूबे हुए हैं चाचा। बाबा के मुंह का मुंह दिखाऊं, बाबा को यानी कि पिताजी को क्या मुंह दिखाऊं। अब तो हमार रेकर जानों में घात लगा ले हैं। क्या कह रहा है, अब तो हमारा जान में भी घात लगाया हुआ है, हमको मारने के लिए वो लोग तैयार है। गंझू कहता है कैसे से कैसे, यानी कि कैसे। मोहन नहीं देखा थी राम लखन सिंह आजकल मुखिया कर मंत्री हो जाए हैं। मोहन कहता है कि नहीं देख रहे हैं राम लखन सिंह, अभी जो ऊपर पात्र हम लोग देख रहे थे मुखिया के साथ, वही राम लखन सिंह है कि राम लखन सिंह आजकल जो है मुखिया का मंत्री हो गया है। गोंझू कहता बुझली, समझे। गोंझू कहता है हम समझ गए। मोहन ढेर देरी से हम राउर असरा देखत रही, राउरे एखन मुखिया घर जा रही नहीं। मोहन कहता है ढेर देरी से यानी कि बहुत देर से हम आपका इंतजार देख रहे थे, आप जो है अभी मुखिया के घर गए थे ना, ऐसे कह के मोहन कहता है। तो गंजू कहता है कि हाँ जून, हाँ तो गए थे। मोहन वो एक ठो नवा रेडियो आइन है नहीं। फिर मोहन कहता है हाँ। मोहन कहता है वह एक नया रेडियो लाया है ना। गंजू कहता है हाँ बाबू, हाँ बाबू लाया है। मोहन और कायल प्रमुख साहब यहाँ अवैया है नहीं। फिर मोहन कहता है कि कल प्रमुख साहब जो है यहाँ आने वाले हैं ना। फिर गंजू कहता है इसने जुन कहत रहा है, ऐसा ही तो कह रहा था, मुदा रावरे इतना बात फारे फार कैसे जाने ले। फिर गंजू कहता है लेकिन आप इतना बार को बात को जो है फाड़े फाड़ यानी कि बहुत क्लियर कट में कैसे जान रहे हैं। राउर बाबा तो बेचारा राउर फिकिर में आप ताब होले हैं, यानी कि राउर बाबा यानी कि तुम आपके जो है पिताजी जो है वो बेचारा तो आपकी चिंता में जो है आप ताब होले, यानी कि अब ताब हो गए हैं, एकदम थक गए हैं शरीर से। मोहन अब हम सब जाना थी गंझू का करूं। फिर मोहन कहता है हम सब जाना थी गंझू क्या करें, असल में वो रेडियो सरकारी हके, गांव गांवैया मन ले मिल है। मोहन कहता है कि असल में वह रेडियो जो है सरकारी है, गांव वालों के को मिला है, लेकिन मुखिया एखन आपन मद में मातल है। लेकिन मुखिया जो है अभी अपना मद में यानी कि नशा में मातल है, यानी कि नशा में है, पूरा नशा में है, नशा में डूबा हुआ है। कर ले जे मन लागे, कर ले वह जो उसको जो मन लगता है वह कर ले। रावरिन कर एहो इरादा है तो का करल जाए, रावरिन कर यह इरादा है तो का करल जाए, यानी कि आपका यही इरादा है तो क्या किया जाए। हमके घर जाए का मन नहीं करे, हमको जो है घर जाने का मन नहीं करता है। डेग उठेला और घूर जाएला, डेग कहते हैं कदम को, कदम उठता है और लौट जाता है। वो टूटल गढ़ देखे ले हमके डर लागेला, वह टूटा हुआ गढ़ को घर को देखने में हमको डर लगता है। बुझाएला हमके खाए जाए की क्या, हमको ऐसा लगता है कि वह मुझे खा जाएगा, वह टूटा हुआ उजड़ा हुआ घर जो है हमको खा जाएगा। बड़ा विपरीत है काका, बड़ा विपरीत, जब तक बेलवा गढ़ा नहीं घूरी हम घर नहीं जाब ईसन सोची। मोहन कहता है कि बहुत विपत्ति है, बहुत मुश्किल है काका चाचा, जब तक विपत्ति बड़ा विपरीत, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल। जब तक बेलवा गाढ़ा नहीं हो रही, यानी कि वह जो जमीन है बेलवा गाढ़ा, जब तक नहीं लौटेगा हम घर नहीं जाएंगे, हम ऐसा ही सोचे हैं। फिर गोंझू कहता है से तो सब देखते ही जून बेटा, हम तो आज कहबो कर ली कि जियत माछी लीले बेस नहीं होए। गंजू कहता है वो तो जो है सब देख ही रहे हैं बेटा, हम तो आज कहबो किए, यानी कि हम तो आज कहे भी कि जिया जिंदा मक्खी को निगलना अच्छा नहीं होता है, लेकिन भाई एखन मुखिया कर बातें चलायक नखे सरग में चढ़ल है। फिर कहता है गंजू कि लेकिन अभी मुखिया का बात ही नहीं करना है, मुखिया अभी स्वर्ग में चढ़ा हुआ है, सरग में चढ़ल मुखिया अभी जो है स्वर्ग में चढ़ा हुआ है, उसको कुछ नहीं सूझ रहा है। फिर मोहन कहता है समय बड़ा बलवान होएला काका। फिर मोहन कहता है कि समय बहुत बलवान होता है चचा, चढ़ाए ला तो गिराबो करेला, किसी को चढ़ाता है समय तो उसको गिराता भी है, और गिराए ला तो उठाबो करेला, और किसी को गिराता है समय तो उसको उठाता भी है। गंजू से तो है ये है बाबू, गंजू कहता है सो बात तो है बाबू। फिर मोहन कहता है लेकिन ये सब तो एकले नहीं होई काका, और राउर बल चाहिए, गवैया कर बल चाहिए, तभे सब पर कल्याण है, नहीं तो अब ई गांव में कोई नहीं रह पारी। मोहन कहता है लेकिन यह सब तो अकेले नहीं हो सकेगा चचा, अब राउर बल चाहिए, यानी कि अब आपका भी बल चाहिए, गवैया कर बल चाहिए, गांव वालों का भी बल चाहिए, तभे सबका कल्याण है, तभी सबका कल्याण होगा, नहीं तो अब इस गांव, नहीं तो इस गांव में अब कोई नहीं रहने सकेगा। गंजू से तो हम ही देखा थी, गंजू कहता है सो तो हम भी देख रहे हैं, लेकिन मूर्ख मन के के समझावे। कहता है कि लेकिन उन मूर्खों को कौन समझाए, ये गांव वाले मूर्खों को कौन समझाए। फिर मोहन कहता है कि गांव के सब आदमी मूर्ख नखें काका, डर कर बेसी बगरा है। क्या कहता है, गांव का जो है सब आदमी मूर्ख नहीं है, लेकिन सबको डर बहुत ज्यादा है, गांव वालों को डर सब बगरा यानी कि ज्यादा है। झंझट कर डरे आदमी ढेर पाप के पी जाएला, झंझट के चलते, परेशानी के चलते आदमी जो है अपना बहुत सारा पाप को जो है पी जाता है, उसका मतलब पी जाता है, उसका आवाज नहीं उठाता है, गलत को गलत नहीं कहता है डर के मारे। रूपन आज डरे से नहीं नाचत है मुखिया का दूरा में। कहता है मोहन की रूपन जो है आज डर के मारे ही ना नाचती है मुखिया के दरवाजे में। तनी सन सहारा देले सच सचे है के सब कोई जाग जावे। मोहन कहता है तनी सन सहारा देले, थोड़ा सा सहारा देने से सच तो सच है, सब कोई जाग जाएंगे, सभी जो अभी गांव वाले मूर्ख बने हुए हैं सभी कोई जाग जाएंगे। गोंझू कहता है से कैसे, वो कैसे कहता है गंजू। मोहन कहता है काल डिप्टी कमिश्नर और प्रमुख साहब पर सामने सब बात के कहे खोई। मोहन कहता है कि कल जो है डिप्टी कमिश्नर और प्रमुख साहब के सामने सभी बात को कहना होगा। फिर गोंझू कहता है कहबे वो सब।
गोंझू कहते हैं कि वो लोग कहेंगे। मोहन कहता है रावरे जबान देव बाकी हम बनाए लो। मोहन कहता है कि आप जबान दीजिए कि आप कहिएगा, बाकी हम सब बना लेंगे। गोंझू जबान देवे का है, हम जानो देवे ले तैयार है। गोंझू कहता है कि जबान जबान देने का क्या बात है, हम तो जान देने के लिए भी तैयार हैं। मोहन इकर सिवाय और कोनो आसान उपाय नखे गंझू काका। फिर मोहन कहता है इसके सिवा जो है और कोई आसान उपाय नहीं है गंजू चाचा। साहब सुबह से मिल में इसके मुखिया जैसन झूमर खेलत है से के सब जानेला। मोहन कहता है कि साहब सुबह लोग से मिलके जो है मुखिया जैसा झूमर खेल रहा है, नाच कर रहा है, वह सब कोई जानता है। अगर हम और रौरे ढीड़ से खड़ा हो जाब तो सब कोई हमरे संग हो जावे। फिर कहता है कि अगर हम और आप जो है ढीड़ से निडर होकर खड़ा हो जाएंगे तो सब कोई जो है हमारे साथ हो जाएंगे। फिर गोंझू कहता है रावरे ठीक कहा थी। फिर गोंझू कहता है कि आप ठीक कह रहे हैं। मोहन तो रावरे गवैया मन ठिन जाओ, हम आज भिनसरे प्रमुख साहब ठिन जाते। फिर मोहन कहता है तो आप जो है गवैया ठिन जाओ, यानी कि आप जो है गांव वालों के पास जाइए, हम आज भिनसरिए यानी कि सुबह ही सुबह जो है प्रमुख साहब के पास जाते हैं। ठीक मीटिंग बेरा हम यहाँ घुरब, ठीक मीटिंग के समय में जो है हम यहाँ लौटेंगे। गंजू ठीक है तब। गंजू कहता है ठीक है तब। मोहन अच्छा लाए तब जोहार। मोहन कहता है ठीक है अच्छा जोहार। गंजू भी जोहार कहता है। कुकुर भूके का आवाज, कुत्ता भौंकने का आवाज आता है। दृश्य चौथा शुरू करने से पहले आपको बता दें कि मेरा एप्लीकेशन है स्टडी प्री क्वेश्चन। इस ऐप में सारा क्लास चल रहा है, उत्पाद सिपाही का हो चाहे सहायक कर, कार्यकर्ता या झारखंड पुलिस, इन सबका सिलेबस एक ही है नागपुरी का। तो इसका क्लास जो है ऐप में चल रहा है, जिसमें कि आपको सारा recorded class, chapter wise test और सारा एमसीक्यू दिया जा रहा है। तो आप लोग सिर्फ अगर एमसीक्यू चाहते हैं तो उसके लिए भी अलग से, और अगर क्लास और एमसीक्यू दोनों चाहते हैं तो वो भी ऐप में आपको मिल जाएगा। प्ले स्टोर में ऐप मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन में आपको हम लिंक दे देंगे, वहाँ से आप जो है देख लीजिएगा, ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। आगे है चौथा दृश्य, शहर मोटर मन कर घर पो रिक्शा कर घंटी। शहर का दृश्य है, मोटर मन यानी कि कार का जो है घर घर आवाज और पो पो आवाज आ रहा है और रिक्शा का रिक्शा का घंटी बज रहा है। मोहन रावरे तो हम इनकर गांव घर कर कुछ कुछ हाल जाना थो प्रमुख साहब। मोहन जो है प्रमुख साहब से मिलता है और कहता है कि रावरे यानी कि आप तो हमारे गांव का हाल जो है, गांव घर का हाल जो है कुछ कुछ जानते हैं, कह के बोल रहा है प्रमुख साहब से कि आप तो जानते हैं हमारा गांव का हाल, गांव घर का हाल प्रमुख साहब। तो प्रमुख कहता है कि हाँ भला इकर में का शक है। प्रमुख कहता है हाँ इसमें भला क्या शक है, लेकिन अब राउरे जे हाल बताथी सेकर में तनी मनी जानल से तो काम नहीं चली नहीं। फिर प्रमुख कहता है हाँ भला इसमें क्या शक है, लेकिन आप जो बात और हाल बता रहे हैं उसमें थोड़ा बहुत जानने से तो काम नहीं चलेगा, यानी कि बात को हमको पूरा समझना होगा डिटेल में, तभी हम कुछ डिसीजन ले पाएंगे। मोहन कहता है ओहे से तो हम आज पूरा कागज पत्र और नक्शा पर्चा लेके राव ठीना ही। मोहन कहता है वह से तो इसीलिए तो आज हम जो है पूरा कागज पत्र पत्र और नक्शा पर्ची जो है लेकर आपके पास आए हैं। प्रमुख कहता है डिग्री तो राउरे ने के जो मिल रही। प्रमुख कहता है डिग्री तो आप ही को ना मिला था। मोहन कहता है डिग्री के का कहा, आज हमके कल उनके। कहता है डिग्री का क्या कहें, आज हमको कल उनको, हमरे तो इकर में बर्बाद हो गए, हम लोग तो इस हम तो इसी में बर्बाद हो गए। और इसन का ले होएला से कहे बात न खे, राउरे खुद कह के चुप हो जाता है। यानी कि ऐसा क्यों होता है ये इसमें कहने का बात नहीं, आप तो खुद जानते हैं, ये तो पैसा का खेल है, कहने का यही अर्थ है। फिर प्रमुख कहते हैं से तो हम बुझा थी, सो तो हम समझ रहे हैं, ऐसा जुग उलट जाए है कि का कहल जाए जे है से। प्रमुख कहता है कि ऐसा जग जो है उलट गया है, दुनिया ऐसा उलट गया है कि क्या कहा जाए। मोहन लेकिन राउर ईमान के ई बढ़ कर सब आदमी पतियाला। मोहन कहता है लेकिन राउर यानी कि आपका जो ईमान है उसको ई बढ़कर यानी कि इस तरफ का सभी आदमी जो है पतियाला, यानी पतियाला यानी कि विश्वास करते हैं, हिंदी में कहेंगे विश्वास करना। आपका जो ईमान है, आपका जो सच्चाई है, उसको जो है ईमानदारी को इस तरफ का सभी लोग जो है विश्वास करते हैं आप पर, आपका ईमानदारी पर। फिर प्रमुख कहता है काजल कर कोठरी में ढुकल ही मोहन बाबू। प्रमुख कहता है कि काजल का कोठरी में, काली का पोतरी में, कोठरी में ढुके हुए हैं, यानी कि घुसे हुए हैं मोहन बाबू। भगवान निकलाए दवाएं तब कही, भगवान हमको निकाल देंगे तब कहिएगा। अच्छा तनी बेलवा गढ़ा ठिन का नक्शा के दिखाओ दे तो। प्रमुख कहता है कि अच्छा बेलवा गढ़ा जो जगह है उसका नक्शा को थोड़ा दिखा दीजिए तो। मोहन से तो आज अपन आँख से देखबे करब। मोहन कहता है सो तो आप आज अपना आँख से देखे देखिएगा ही। अगर पूरब भरे पतरा ठिन बांध बनाल जाए तो सब पर भला होए, ऐसे तो मुखिया खाली हमरे खेत डांड के डुबाए में लागल है। मोहन कहता है कि आज तो अपना आँख से देखिएगा ही, पूरब के तरफ, पूरब भर यानी पूरब के तरफ जंगल के पास जो है बांध बनाया जाएगा तो सबका भला होगा। ऐसे तो मुखिया खाली हमरे खेत डांड के डुबाए में लागल है, ऐसे में तो मुखिया जो है मेरा ही खेत और डांड को जो है डुबाने में लगा हुआ है।
फिर प्रमुख कहता है ऐसन दुनिया तब नहीं सब गारत में जाते हैं। मुखिया कहता है कि ऐसा दुनिया, ऐसा दुनिया हो गया है ना, तभी तो सब गारत में जाते हैं। गारत कहते हैं कि सब कुछ नष्ट, तबाही में, बर्बादी में जा रहा है, तभी तो दुनिया ये जो है बर्बादी की ओर जा रहा है। कैसे का होगी, कैसे क्या होगा, केकर विश्वास करल जाए जब भाइये गोतिया दुश्मन बन जाता है। प्रमुख कहता है किस पर विश्वास किया जाए जब भाई और गोतिया यानी कि अपने लोग ही, मेहमान या अपने आदमी लोग ही दुश्मन बन जा रहे हैं। मोहन कहता है हम और कोनो नहीं चाहती, एखन रावरे बांध वाला समस्या हल कर दे। मोहन कहता है कि हम अभी कुछ नहीं चाह रहे हैं, अभी जो है बांध वाला जो समस्या है उसका हल कर दीजिए। बेलवा गाढ़ा कर दखल तो हम ले ले, चाहे जैसे हुई, बेलवा गाढ़ा का दखल को हम ले ही लेंगे, यानी कि उसको हम अपना दखल में ले लेंगे, यानी कि दखल यानी कि जो उसमें जैसे खेत है तो खेती बाड़ी जो करता है तो उसका दखल हो गया, तो उसका दखल तो हम ले ही लेंगे चाहे जैसे भी हो। फिर प्रमुख कहता है अच्छा रावरे ई नक्शा मन के छोड़ राखू, हम नहीं होले तनी हाकिमों मन से बतिया लो। यानी कि अच्छा तुम इस प्रमुख साहब कहते हैं कि अच्छा आप इस नक्शा को थोड़ा छोड़ रखिए, नहीं होगा तो हम कुछ हाकिम मन यानी कि जानकार लोग से, इस मसला का जानकार लोग से थोड़ा बात कर लेंगे। मोहन कहता है राखल जाओ, इकर में का हरज है, रखा जाए। मोहन कहता है रख लीजिए, इसमें कोई हर्ज का बात नहीं है। प्रमुख कहता है रावरे सरजमीन में आवब की नहीं, रावरे सरजमीन में यानी कि कल जो प्रोग्राम होने वाला है उसमें आप, मतलब आज ही होने वाला था, उसमें आप जो है आइएगा कि नहीं। तो मोहन कहता है हम तो रावरे संगे जाए सोचत रही। मोहन कहता है कि हम तो आप ही के साथ वहां जाने का सोच रहे हैं प्रोग्राम में। तो प्रमुख कहता है नहीं रावरे फर्क है से हुआ जाओ, फर्क है यानी कि दूर से ही, अलग से ही आप वहाँ जाइए, हमारे संग ले फिर कैठो बात हुए लगी, अगर आप मेरे संग जाइएगा फिर कितना ना कितना बात होने लगेगा, क्या तरह का बात होने लगेगा। मोहन कहता है अच्छा लाए तब प्रणाम। मोहन कहता है अच्छा ठीक है लाए तब, यानी कि ठीक है तब प्रणाम कहता है, प्रमुख कहते हैं प्रणाम। फिर दृश्य पांचवा शुरू होता है, भरत सिंह का बैठका गंजू आए वाला, भरत सिंह का बैठका है, यानी कि अब फिर से जो है भरत सिंह का घर का तरफ दृश्य चल जाता है। तो भरत सिंह का बैठका है, गंजू आता है भरत सिंह के घर। गंजू दूरा खटखटाए के घरे ही का दादा साहब। गंजू कहता है कि दूर दरवाजा खटखटा के कि घर में है क्या दादा साहब। दमयंती दूरा खोल के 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 खोजा थी। दमयंती जो है दरवाजा खोल के कहती है कि किसको ढूंढ रहे हैं, खोजा थी यानी कि ढूंढ रहे हैं। दमयंती गंजू कहता है दादा साहब ना खाए का। गंजू कहते हैं कि भैया नहीं है का। तो मोहन बाबू केवार कर ओट से आज उनकर जीव तनी बेसिए खराब है। मोहन बहू यानी कि मोहन की पत्नी जो है दरवाजा के ओट से खड़े होकर कहती है कि आज उनका जीव तनी बेसिए खराब है। आज उनका जो है तबीयत जो है कुछ ज़्यादा ही खराब है। क्या बोल रहा है? आज उनका जीव जो है कुछ ज़्यादा ही खराब है। दमयंती जा बेटा दादा के कह देबू गंझू काका आए हैं, बैठू नहीं। फिर मोहन की पत्नी जो कहती है अपनी बेटी दमयंती से कि जा बेटी दादा को कह दो कि गोंझू काका आए हैं, गंझू काका आए हैं, बैठू बैठू नहीं, बैठिए नहीं कह के गंझू को कहती है। गंझू का बैठू मैया, बैठे के बेरा न है, क्या बैठू मैया, जो है बैठने का समय नहीं है। फिर दमयंती आए के भीतर है बुलाते है। दमयंती आके कहती है भीतर है यानी कि अंदर ही बुला रहे हैं। सब जाए ना, फिर सब जाते हैं। गोंझू गोड़ लागी दादा साहब। तो गोंझू कहता है, गंजू कहता है कि पैर लागू दादा साहब, पैर लग, लागू। भरत सिंह कहता है आओ गंझू बैठू, आज तनी बेसिए अगबक लागत है, कैसे आली। भरत सिंह कहता है कि आओ गंझू बैठिए, आज थोड़ा बेसिए यानी कि ज़्यादा ही अकबक लग रहा है, अकबक लग रहा है, परेशान परेशान लग रहा है, कैसे आली, कैसे आए। गंझू काल मोहन बाबू भेटा रहे। गंझू बतलाता है कि कल जो है मोहन बाबू मिला मिले थे, मोहन बाबू मिला था। भरत सिंह के भेटा रहे मोहन, कहाँ कखन। तो भरत सिंह कहते हैं कौन मिला था, मोहन, कहाँ कब। तो गंजू कहता है वो हमरे घर आए रहे रात के। तो गंजू कहता है कि वह हमारे घर ही आए थे रात को। भरत सिंह तब घर का लेने आले। तो भरत सिंह कहता है कि तब वह घर क्यों नहीं आया। तो गंजू कहता है अरे हम राउर के कहे आवत ही रही कि डहर में दूसरे बात सुन ली। तो गंजू कहता है कि अरे हम तो आपको कहने ही आ रहे थे कि रास्ता में हम दूसरा बात सुने। मोहन बहू से का, मोहन बहू उधर से मोहन की पत्नी पूछती है क्या बात, से का। गोंझू आज राम लखन सिंह उनके घात लगा ले रहे हैं। गंजू बतलाता है कि आज जो है राम लखन सिंह उसको घात लगाया बैठा था मारने के लिए। भरत सिंह ये सब मुखिया कर बहकावा होगी। भरत सिंह कहता है यह सब मुखिया का बहकावा होगा। एखन मोहन कहाँ है, अभी मोहन कहाँ है। गंजू कहता है वो तो शहर में हो गए, वह तो शहर में है। घुरे घरी डहर में छेकाबा उमन, लौटने समय जो है रास्ते में छेकबा उमन, छेकबा यानी कि लौटने समय वो लोग रास्ता में उसको छेकेंगे, रास्ता में उसको पकड़ेंगे। भरत सिंह तब हम जी के का करब, कहाँ है हमार तलवार। भरत सिंह कहता है कि तब हम जी के क्या करेंगे, वो लोग मेरा बेटा को मार ही देगा तो कहाँ है हमार तलवार, कहाँ है मेरा तलवार कह के भरत सिंह कहते हैं। गंजू आए राउरे ई का करत ही, सुनल जाओ हम का खातिर ही। गंजू कहता है कि अरे आप ये क्या कर, कर रहे हैं, सुनल जाओ, सुनिए मेरा बात को, हम का कह रहे हैं, हम क्यों क्या खातिर आए हैं। तो भरत सिंह नहीं गंजू अब जीना अकारथ है। तो भरत सिंह कहता है कि नहीं गंजू अब जीना जो है अकारथ यानी कि व्यर्थ है, बेकार है। मोहन बहू कर सिसके और दमयंती कर कांधे का आवाज आवे। ये बात सुन के जो है मोहन बहू का, मोहन की पत्नी का सिसकने का और दमयंती का रोने का आवाज आता है।
गंझू तनिक धीरज से काम ले। गंझू कहता है कि थोड़ा धीरज से काम लीजिए। महादेव के थाना भेज देवल जाओ। महादेव को जो है थाना भेज दिया जाए। हम मोहन बाबू ठिन जाते और हम जो है मोहन बाबू के पास जा रहे हैं। राव धर्म कर एक ठो भाई जियत है। गंझू कहता है कि आपका जो है एक भाई, अपने बारे में कहता है कि आपका एक भाई जिंदा है अभी। रावरे विश्वास करूँ, आप विश्वास कीजिए, मोहन बाबू के हम अपन जीव रहते कोनो नहीं हुए देवे। गंजू कहता है कि आप विश्वास रखिए, मोहन बाबू को हम जो है अपना जीते जी कुछ नहीं होने देंगे, ऐसा गंजू कहता है। फिर भरत सिंह कहता है, ओह रे दुश्मन, ई थकलो गतर तोर ले कम नखे मुदा। फिर भरत सिंह कहता है, ओह रे दुश्मन, ये थका हुआ शरीर भी तुम्हारे लिए कम नहीं है, लेकिन कह के चुप हो जाते हैं भरत सिंह। फिर गंझू कहता है, बेटी राउरिन चुप रहो, कांदू ना, हम तुरंत जाती, कुछ नहीं हुए मोहन बाबू के। गंझू कहता है कि मोहन की बीबी से कि बेटी आप चुप रहो, तुम चुप रहो, कांदू ना, रो मत, हम तुरंत तुरंत जा रहे हैं, कुछ नहीं होगा मोहन बाबू को। भरत सिंह बेस परीक्षा लेवा थी भगवान। भरत सिंह कहते हैं कि अच्छा परीक्षा ले रहे हैं, इम्तिहान ले रहे हैं भगवान। फिर दृश्य छः शुरू होता है। मांदर बाजत है, मोटर आवेग जा आवेग आवाज। मांदर बज रहा है और मोटर का, कार का आने का आवाज आता है। आदमी मन का भीड़, लोगों का भीड़ है, हंगामा है। मोटर खड़ा हुए, मोटर का दूरा लगावे का आवाज, फिर मोटर का खड़ा हो, होने का, फिर मोटर का जो है कार का जो है दरवाजा को लगाने का आवाज ढब से आता है। फिर नारा लगता है, प्रमुख साहब जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। फिर आवाज आता है कि प्रमुख साहब जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, प्रमुख साहब का जय, प्रमुख साहब की जय। मुखिया आवल जाए प्रणाम, अरे लान रे माला कहाँ है रूपन। मुखिया साहब कहते हैं अरे आवल जाए, प्रमुख को कहते हैं आवल जाए, अरे लान रे माला कहाँ है रूपन, माला लाओ रे कहाँ है रूपन कह के आवाज देते हैं मुखिया। प्रमुख बहुत कम आदमी है एखन तक। प्रमुख कहते हैं कि बहुत कम आदमी है अभी तक। मुखिया कहता है आते हो मैं सब कोई के कहल है। मुखिया कहता है सब कोई आ ही रहा होगा, सब कोई को कहा गया है। प्रमुख अपनों काम में ऐसा ढिलाई। प्रमुख कहते हैं कि अपना काम में भी ऐसा ढिलाई, ढीला सिली काम का करी तब सरकार, सरकार तब क्या करेगा। भेजू कोई आदमी के, कोई आदमी को भेजिए और सबको बुला लाइए। डिप्टी कमिश्नर आते हो डिप्टी कमिश्नर भी आते होंगे। रूपन ए मुखिया साहब तनी सुनू तो। रूपन फिर कहती है कि ए मुखिया साहब थोड़ा सुनिए तो। मुखिया का हो लग जे। रूपन धीरे से सुनत ही मोहन बाबू घर आए गेलक है। रूपन कहती है धीरे से कि सुन रहे हैं कि मोहन बाबू घर आ गए हैं। मुखिया और राम लखन सिंह।
और मुखिया का पूछता है कि और राम लखन सिंह कहाँ है? तो रूपन, उके तो दरोगा धर के ले गया। तो ये राम लखन सिंह जो था कौन था? मुखिया का आदमी था। तो रूपन बताती है कि उसको दरोगा पकड़ के ले गया था। मुखिया, दरोगा धर के ले गया, उके तो पैसा दे दे रही तब का होला? मुखिया कहता है कि दरोगा धर दरोगा पकड़ के ले गया, उसको तो पैसा दे ही दिए थे, तब का होला? तब क्या हुआ? दरोगा को तो पैसा पकड़ा दिए थे। रूपन, से कैसे कहल जाए, वो कैसे कहा जाए? फिर रूपन कहती है कि कैसे कहा जाए। जीप आवे का आवाज, फिर जीप का आने का आवाज सुनाई देता है। प्रमुख, ये तो दरोगा साहब का जीप है, जीप रुके का आवाज। प्रमुख कहता है ये तो दरोगा साहब का जीप है। फिर जीप का रुकने का आवाज होता है। फिर दरोगा, प्रणाम प्रमुख साहब। दरोगा जो है प्रमुख साहब को प्रणाम करता है। प्रणाम प्रमुख साहब। प्रमुख, प्रणाम, क्या बात है? प्रमुख कहते हैं कि क्या बात है, प्रणाम, क्या बात है। दरोगा कहते हैं कहाँ है मुखिया जी? दरोगा पूछते हैं कि कहाँ है मुखिया जी? तो मुखिया दौड़ते आए के ई जे हम ही सरकार, क्या बात है, कहल जाओ। मुखिया दौड़ते हुए आता है और कहता है ये तो हम है सरकार, क्या बात है, कहा जाए। दरोगा कहता है आपसे जरूरी काम है, चलिए गाड़ी में बैठिए। तो दरोगा जो है मुखिया से कहता है कि आपसे जरूरी काम है, चलिए गाड़ी में बैठिए। मुखिया, कहल जाओ, कोनो हरज नखे, यह ठिन कहल जाओ। मुखिया कहता है कि कहा जाए, कोई दिक्कत नहीं है, यहीं पास कहा जाए। यह ठिन यानी कि यहीं पास कहा जाए। दरोगा, यहाँ नहीं मुखिया साहब, थाना चलना होगा, राम लखन सिंह आपका इंतजार कर रहा है। तो दरोगा कहता है कि यहाँ नहीं मुखिया साहब, आपको जो है थाना चलना होगा, वहाँ राम लखन सिंह जो है आपका इंतजार कर रहा है। मुखिया, लेकिन यहाँ एखन तनी जरूरी काम है जे है से। मुखिया कहता है लेकिन यहाँ थोड़ा अभी एखन यानी कि अभी थोड़ा जरूरी काम है, डिप्टी कमिश्नर अवैया हैं। मुखिया कहता है कि यहाँ जरूरी काम है, डिप्टी कमिश्नर आने वाले हैं। दरोगा, से हमके मालूम है, सो हमको मालूम है। दरोगा कहता है कि हमको मालूम है। प्रमुख, क्या बात है दरोगा साहब? फिर प्रमुख पूछते हैं दरोगा से, क्या बात है दरोगा साहब? दरोगा कहते हैं राम लखन का बयान है कि मुखिया ने उसको मोहन की हत्या के लिए भेजा था। तो दरोगा का कहना, दरोगा कहते हैं कि राम लखन ने बयान दे दिया है कि मुखिया जो है उसको मोहन का हत्या के लिए भेजा था। किसको? राम लखन को। भरत सिंह और मोहन का आगमन, इतने में भरत सिंह और मोहन यानी कि दोनों बाप बेटे आ जाते हैं। रूपन, ई भला मोहन सिंह हिने आवत है और दरोगा साहब कहते हैं कि उनकर जान मारे ले। रूपन कहती है इधर भला मोहन सिंह इधर आ रहे हैं और दरोगा साहब कह रहे हैं कि इनका जान मारने के बात हो रहा है। भरत सिंह, अरे वो तो भगवान सहाय होला से ले नहीं, यानी कि भगवान सहायता किए इसीलिए ना, लेकिन ये मुखिया का चेहरा के तो देख कैसन साउध बनत है। भरत सिंह कहता है लेकिन इस मुखिया का चेहरा को तो देखो कैसा साधु बन रहा है, साधु बनत है यानी कि साधु बन रहा है। मुखिया, ये तो बेस्ट चाल चल ले मोहन। मुखिया कहता है ये तो तुम अच्छा चाल चले मोहन। कहता है मोहन, एखनो तोर कपट नहीं छूट है। मोहन कहता है अभी भी तुम्हारा कपट छल कपट नहीं छूटा है। फिर आगे मुखिया कहता है ठीक है तब हमरे तोके देख लब, चलू दरोगा साहब। मुखिया कहता है ठीक है तब हम तुमको देख लेंगे, चलिए दरोगा साहब। जीप स्टार्ट होता है, जैक साड़ा जीप का जाने का आहट होता है। चारों बटे बुदबुदी, बुदबुदी कहने का अर्थ है चारों तरफ लोग जो है बुदबुदाने लगते हैं, फुसफुसाने लगते हैं। प्रमुख, ये तो गजब आदमी निकला है भाई। प्रमुख कहते ये तो गजब आदमी निकला भाई। भरत सिंह, एखन कहाँ जाइन ही सरकार इनके, एखन तो भेद खुले शुरू है। भरत सिंह कहते हैं, प्रमुख जो कहते हैं मुखिया के बारे में, ये तो गजब आदमी निकला है भाई। तो भरत सिंह कहते हैं अभी आप कहाँ जाने हैं सरकार इनको, अभी तो भेद खुलना शुरू हुआ है इनका। मोहन, झूठ नहीं छुपे प्रमुख साहब। मोहन कहता है कि झूठ नहीं छुपता है प्रमुख साहब। प्रमुख फिर कहते हैं कि ठीक है कहा थी मोहन बाबू, झूठ कहियो नहीं छुपे और सच कहियो नहीं हारे। प्रमुख कहता है कि ठीक ही कह रहे हैं मोहन बाबू, झूठ कभी ना छुपता है और सच कभी ना हारता है, मुदा राउर लखे सपूत रहे तब। प्रमुख कहते हैं लेकिन आपके जैसा सपूत कोई रहे तभी जो है झूठ जो है कभी नहीं छुपता है और सच कभी नहीं हारता है, लेकिन आपके जैसा एक सपूत होना चाहिए। राउर लखे सपूत भाग्य से मिलेला, आपके जैसा सपूत जो है भाग्य से मिलता है। अच्छा लाए तब हमके भी छुट्टी दे जाए, अच्छा लाए अच्छा तो हमको भी अब छुट्टी दिया जाए। भरत सिंह, तनी ख्याल रखल जाए तब हमरे पर। भरत सिंह कहता है थोड़ा हम लोग पर ध्यान दिया जाए, ख्याल रखा जाए हम लोग का। प्रमुख, आप कोनो कहे के नहीं हुई, प्रणाम। प्रमुख कहता है अब कुछ कहना नहीं पड़ेगा, प्रणाम। सब कोई प्रणाम करते हैं। गाड़ी स्टार्ट होता है और जाने का आवाज होता है। यहाँ पर दो तीन शब्दार्थ दिया गया था। विलायती तो अंग्रेज, विलायत में रहने वाला विदेशी कह सकते हैं। डिप्टी कमिश्नर जिला अधिकारी, और स्टार्ट करे यानी कि चालू करे। शब्दार्थ में जो सबसे आसान रहता है उसको शब्दार्थ में दे दिया जाता है, असल जो कठिन शब्द है वो नहीं बतलाया गया है पूरा बुक में। तो इसलिए अच्छे से अगर क्लास करना चाहते हैं तो मेरा एप्लीकेशन स्टडी प्री क्वेश्चन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, या मेरा नंबर आप लिख लीजिए, एक बार मेरा नंबर लिख लीजिए, व्हाट्सअप नंबर eight four zero nine double zero double six three two. एक बार देख लीजिए, eight four zero nine double zero double six और थ्री टू। इस नंबर पे आप व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हैं अगर आप कंप्लीट क्लास करना चाहते हैं या आपको क्वेश्चन आंसर चाहिए उत्पाद सिपाही, सहायक कार्यकर्ता या झारखंड पुलिस का, नागपुरी का, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.